और आप सभी प्रतनकार भाईयों का आधी कभी दंदन और स्वागत करते हुए परसाद की वज़र से आप लोग हम के दार पे पहुँचे हैं काभी बारिश हो रही है बाहण और इस दबत ये बारिश तो मैं से बस्ताओं कि मैं बोज़दवाने के बाद देखा है इतनी बारिश मैं से लगातार बारिश हो गी है और इसमें पसल की बर्वादी भी है, फुरेट भी आगे है अब सारह चारह तरह तो आज के प्रेस कॉन्फरेंज के मकसद पर कॉन्फरेंज हमारे दर्वंगा में वियार भर्मन के दौरान माननी है, उपेदल कुस्वाह जी, जो जन्ता दर्वियू के पार्लेमेंटी पोर्ड के चेर्मेन है और वो आ रहे हैं, दर्वंगा कुड़ा भीयार कुंते हुए, 16 तारीक को तक्रिवन 11 बजे वो सक्री सबसे पहले सक्री आएंगे और सक्री आने के बाद वो दोरा, नराएंपूर, देहरा, बिरुआ चौक, मुझे उएंपिर बहरा, बहरा से फिर बहरी, बहरी से फिर चंदनपट्टी के रास्ते, लॉट करके इस बस्तवपर पार्ट विजे तक तश्मीप आएंगेंगे, आप रावस्यत आएंगे, आप्टी आएंगे काट चाले नहीं हो वही तैप हुआ इसलिए के वरोना पीरियड है बड़ी सवाव हो नहीं सकती तो एक काटिकरम महाफर रखता गया है जहां हो संदुदन करेंगे और आपके मीडिया के जरीया भी उसका 50% दिला में हो पुरे विहार में होगा तो इसी को काम्याब करने के ल अगतार मीटिंग हो रही है अपस में पार्टी की खाल कर्शा की ने नाउने तो कई मीटिंग्स को चुकी है ओर रड़ी जिसके बारे मैं शाहत जानकारी सभी दो मिल गई हो एक आज बी कल विलामिवाज जिन ने जाले में किया आज पराज ने मनीगाची में किया आज पर तो लगातार तैयारिया और सभी फ्रिकोस के लोग पार्टी के लोग पर अस्तर पे लगे दो उनके उनका स्वागब सवागत्थ उनकी बातों को पूरे बिहार में पहुंचाना और यह जहर्णकारी लेनी पूरे कार्ज करता से ने नाओं से कि जो कुछ वो कर रहे है कि आए वो करोना के लिए वो जिदी जी जो सैलाब मेहलों तासे वे उनके लिए और और जो दूसरे बिहार सभकार के जो गाल करम तो किस तरह से चल रहा है और उसको किस तरह से और । उसको किस तरह से उनके जानकारीं को इकटा करेंगे और वो निजी तर पहुचाने का नाम करेंगे तो मकसद सीधा है पोलिटिकल भी है और साथ साथ यार के डिवलमेंट से जुड़ी हुई चीज़ों को भी देखना है आम लोगों के बीच में और यही मज़र हैं कि जब वो आएंगे तो पुछ पुछ करोना में बहुत सारे साथी हमारे तरवंगा के लोग उदर हैं उसमें से सिंबॉलिक कुछ लोगों से के घर जाएंगे साथी जो वैक्सिलेशन सेंटर का भी वो दौरा करेंगे बहुत बहुत कारिश करम ने लिए इसमें यह सब जरूर है और आपको मालू ही है कि विहार ह हिंदोस्तान के सबसे या हिंदोस्तान में सबसे आगे है जो वैक्सिनेशन हो रहा उसकार्च करम शुरू में थोड़ी तकलीफ हुई लोग समझ नहीं पाए बहुत तरह की बातें मीडिया के दरिया या परसल परसल लोगों के पहुंची इसकी वैसे लोग बड़ा पीछे हटे लेकिन अब तो यह हाल है तो मैं खुद गया बहुत सारे सेंटर पे और सेंटर पे जाने के बास जो लाइन का तो पता ही नहीं था पकड़ पकड़ के लोगों लाया जाता था चुरू चुरू लेकिन अब तो मैं समस्ता हूं कि यतना वैक्सिन में दीजिए किसी अब बड़ा फाइदा हूं को नजर पता है और बड़ा फाइदा यह है कि जो थर्ड वेव की बात हो रही थी पहीं नहीं है वह थोड़ी खंती भी नजर आ रही है अगर के लिला इस्टेट को अभी हटा दे तो कल का जो मैंने आंकड़ा देखा वह तक्रीबन उनकीस हजा के करीब तक फिगरा रहा है जो काफी नीचे है जिस तरह से हम लो लाकों में चल रहा है इसका जो सबसे बड़ा फाइदा है जो वैक्सिनेशन इंडुस्तान में काफी बड़े पैवाने पर हो रहा है तर्दिवन अब जो एक नाउन अख़वारों के दरी है कि एक करोड़ कर परड़े तब एक्सिनेशन हो रहा है इसका फाइला आम लोगों को लेकिन यह जो तरास्दी थी यह जो एक बिन मुलाय मेमान था करोना जिसने इंसानों को बहुत तकलीव दिया जो जिन्दा है भूबी समझते हूं यहां पे तो हमरे नाम भासी दिया है यह तो मरते मरत सो बोतल पानी ही चड़ दिया है और हाँ एक्टिपाइव ऑक्सिजिन हो मैं मैं खुद रहा सोरा दिन भी मारत तो मैं समझ सकता हूं कि है जो करोड़ों लोग इंदुस्तान में इस बीमारी के लपिटे में आए किस तकलिव से दुझे हैं और उस खांदान के बारे में जवान से लेके बुड़ा तक्तमा अगर यह नहीं करने तो इसे बुड़े ही मरें जवान लोगों की भी मौत भी उद्धर बंगा के अंदर तो यह काफी मैं समझ रहा हूं और इसकी वया से जो एकॉनमी पे असर आया उससे तकलिव पॉल हो रही तो आज खुशी की बात ह है कि जो वैक्सिनेशन पूरे हिंदोस्तान में हो रहा रहा है और पूरे धुनिया में चल आए है लिकिद हिंदोस्तान ने कमाम तर पिछली जो भी प्रॉलम नहीं हो लेकिन आप दिवे दिवे इसका असर नगन करू है वैक्सिनेशन हो आहीं पाद है तो वो जल से जल्द इतना जल्दी भुसे के अपना वैक्शिन लें-'ращ आपने जियु ने पहला ले लिया है उनका वक्त बुरा हो गया है झाय जुम्हूर से जृरू वैक्शिन ले लें पतीजिक घेलत कनों मैंने बाहर के रिपोर्ट्स देखें उसके आधार के में का रहा हूँ तो वैक्सिन ने हमारी दिन्दगी को फिर से पट्डी के लाने का काम किया है और अगर इसी तरह से अगर हम लोग हैं थंडेट प्रसेंट वैक्सिलेटेट हो गए और अभी बारें से अठारा साल के बच और अपरली स्कूल भी चलेगा और अपरली पूरिटिकल एक्टिविटी हो पाएगी अभी तो सब कुछ रुका हुआ था है इकॉनमी भी रुक रही थी डेवलक्पिन रुक गया लोगों का रोजदार गया लोगों के हांतों से तो मैं सबस्ता हूँ तरवरी मार्स तक ये परवरी मार्स तर जो सब ऐसे लिविटिव हो जाएंगे हैं तो यहां तक सारी मुश्किलों के बाद दर्वंगा जो इस वांचल की राजनी है कर दर्वंगा को तीन बड़ा कौपा मैं इसके लिए मुझी दिखा हूँ का खुम गरबाद यहां का शुक्रियादर करता हूँ कि मुझे याद है कि जब मैं 91 में पहली मस्तवा हूं जवार हुआ था यही कहता था कि मैं अपने दिटगी में चाहता हूँ कि दर्वंगा कि अगे बड़े में आगे बड़े में आगे बड़े में आगे बड़े सारा जो सपना था वो पूरा होता हुआ दिख रहा है इसलिए कि आज सिर्फ फोर्ड लेंड नहीं आया बलके माला प्रुजिट के दरी है जो औरकाबाद से सरत आ रही है जो गया पटना होते हुए काजपूर होते हुए दरवंगा तक अब तक है दूब आगा तो इसके भी दमीन के अधिगरन का काम स्टार्ट होता है समझती फूर में जो है रहा एडवांस में शुरूर होता तो वहां पर अगल मैं समस्था अगल की स्टेज में सब्सक्राइब है वहाँ के लोग आगए पाइनल स्टेज में दरवंगा में भी चिरित हो गया कुम सी दमीन लेना है अभी रेट प्रिसेशन होगा है इसके बाद पर नोटिशन होगा है फिर जो परकिडिया है वो चल दा है तो एक ये इससे बहुत बड़ी तबिली आने वाली है करा के अंदर हमें आपको जो लगे इसके आने के बाद कारुबार भी पढ़ेगा आने जाने की सब्लक बढ़ जाएगी और तरवंगा के छेरा बन जाएगा तो इसके लिए मैं मानियन निकिश कुमार जी को मभारकबार देता हूं कि जो भी बड़ा प्रजेट आता है इसम करें को दरवना को जरूर लगते हैं कि फांकर को दोने की कोशी जरूर लगते हैं और सबसे बड़ा उदारण है कि उन्होंने एरपूर्ट में पूरी अपनी कोशी से इसको जारी रखा है और यह नहीं किस इसी फॉनेशन डालने आ गया हूं बलके उसके बाद दो मर्तबह लोगने इसके इफ्रास नक्टर इसके दूसरे कामों के लिए सवगते से बड़े उन्होंने सौन एरपूर्ट जाकर के जागा लिया और जब किसी राजी का मुखमंतरी केर करें कोशी सवस्ताओं उसके कामी पाईदा उसके भी जवीन का अधिगरन के लिए पूरे जवीन सब्सक्राइब करके कैबिनेट की मंदूरी के लिए बेब दिया गया है और वो अब फाइनल स्टेज में जब भी कैबिनेट का की मौन लगेगी तो वो दमीड सिविल एवियेशन को पास्पर हो जाएगी और इसके बाद मैं समझता हूं कि वो हमारा प्रियास है मैं भी उस प्रियास करना होती है जो सिविल एवियेशन मिनिस्टर हों से मिलूग मुखमंत्री जी से तो कहा दिया है उनको खत्वी लिखा है कि इसको इंटरनेशनल एरफोर्स बनाएगा है और अब जो जमीन का दीकरण हुआ है को यहत्तर से एकड़ के करीम जमीन भी आई है उसमें वो सुझाएं कराई जा सकते हैं तो एक तो एरफोर्ट में माने निटीज जी संजेज आजी को लगे राते हैं विटारे जिन्दा और माने निटीज कुमार्टी अब परस्नल इंटरेस्टर हैं तो यह दो बड़ा काम जो माई तीसरा जो एमस है उसके लिए भी जमीन कुछ वो टेक्निकल प्राउलम थी इसके लिए भी जमीन उतलब डिस्टिक्ट से चला गया अधूर को करते हैं और तो एमस के बाद यह माना प्रोजेक्ट के बाद और एरफोर्ट के बाद तो एक ही काम बस्तार इसके पाद के दरवंगा के के इर्द में इंडर्स्ट्रीज लगें इंवेस्ट्मेंट आए उसमें भी हम लोग लगेंगे कुछ कंपनियों से बात करें कि यहां के लिए जो भी सुटिबल इंडर्स्ट्री और बहुत साथे प्रोटक ऐसे हैं जो यहीं बन करके यहीं खपच हो सकती है अब बहुत सारी मेडिसीन हैं बहुत सारे मेडिकल एक्ट्मेंट हैं चोटे यहीं बन सकते हैं उसके लावज जो सबसे बड़ी चीज हैं कि यहां लीची आम मखाना फिश मचली तो यह जो अग्रों इंडर्स्ट्री इसकी गुंजाईश भी बहुत बढ़ी हैं और जब अब तक कि इस तरह की इंडर्स्ट्री लगे भी नहीं हमारे किसानों की आमदरी नहीं उसका प्रयास के बड़े पहमादें पर करने की जरूरत है आगे आने वारे जिनों में और अग यहीं हुन लोग के कांदोर्ण दोने हैं तो यहां कारोबार लाओं आज ना कुन लोग जरूर्वनगा से विच्रांचन से पुरे देश की पोने पोने बही जाते हैं क्योंकि अब अब लिक्रिकर्चर भी अब बड़े परमाने पर आप देखें पहले दोने में हम चलता था माच्टरेश ने चलता है तो पहले जब आई होती थी तो हां से होती थी अब मशीन से ह तो मशीन ने काम भी कम किया है और उतने से बजाड़ा नहीं होता तो लों प्लाइंड करते हैं बाहर जाए और अगर यहीं कारवार आ जाएगा यहीं दस्तिने जाएगी तो मैं समझता हूं क्या है तभी जाकर के दरूंदर का जो भी इंड उड़ा है वो होगा प्लस एड अधियूकेशन हम वोना चाहिए है तो हमें भी मौका मिला हमने भी कुछ किया है लेकिन अभी बहुत कुछ होना बादी है दरवंदर के लिए ठीक है यहां मितला इवरस्टी भी आए अप्तृस्टी इवरस्टी आए मानुका सेंपर्स है यहीं नुए यह सब अपनी जगह पहले हैं भी बहुत कुछ होना आई है बहुत कुछ नहीं है और हमारे दिले की जो अबादी है और इतलांचन की अबादी को देखी है तो यहां पर अगर आप रख्की करना चाहते हैं तो तालीम भी सबसे बड़ा ज़र्या है उसके ज़र्या है क्योंकि लैंड अबादी के तनासु में देखें तो पूरे अंदुस्तान में यह जिला होगा सबसे टॉप पर होगा जहां जबीन कम है अबादी जया है तो जरूरत इस बात किया है कि यहां से पढ़ लिक करके दो बाहर जाएं तो आज भी यहां से बहुत अच्छे लोग निकल लें आई अबने है आपिस बननाए अपिस बननाए इति डॉक्टर बननाए लेकिन वह मार्स कोड़ेक्षन नहीं वह एक लिमिटेड पोड़ेक्शन नेहीं है वह जिमिटेड पूरेक्ष्ण नहीं है उसको बढ़ानी की जरुँसे ज़रुबता है कि जादस जादस बम्ड़ोग यह इसकर है कि जो आपको तारीम भी दे और नोपी भी दिला सके, ऐसी चीजों को फोकस करने की ज़रूरत है, और तो उस पे हम लोगों को जया देना होगा, अगले में तारीम, इंडॉस्ट्री और हेल्थ, और इस तीन सेक्टर को देखने की ज़रूरत है, मैं जब भी इंडिकी जिसे मिलता हूं, जिसके चर्चा धरूर होती है, और उनको क्या, अभी इनका काजिकरम हो रहा है, उसके बाद और भी जीनर्स आएंगे, और फाइनली जैसे ही ये बातावरन खीक हो जाएगा, उसके बाद प्रियास करेंगे, कोशिश करेंगे, एक लितीजी का बड़ा का काजिकरम यहां हो, और उसमें फिर उनको मन पर यहां बात सकेंगे, उनकी बात भी सुनेंगे, और दरवंगा के लिए जो बचा बड़ा प्रोजेक्ट हैं, तो दिलाने का काम है.